आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे इंग्लिश 100 मार्क्स, बिहार बोर्ड बारहवीं कक्षा। बात करेंगे लिटरेचर की, और लिटरेचर में आपको मालूम है कि तीन भाग पढ़ना है। पहला आपका प्रोज, दूसरा पोएम और तीसरा स्टोरी ऑफ इंग्लिश। तो आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे prose सेक्शन की, और टेन मार्क्स तो आपके बिल्कुल आ जाएंगे यदि आपने वीडियो को पूरा देख लिया, क्योंकि जो भी मैं आपको पॉइंट बताऊंगा वो बेहद इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले ये समझते हैं कि प्रोज का अर्थ क्या होता है। तो देखिए, प्रोज का हिंदी आपका होता है गद्यांश, यानी कि निबंध, कहानी, लेख। तो आज मैं आपको राइटर का नाम बताऊंगा, उनकी जन्म मृत्यु के बारे में, और जो आपका चैप्टर है वो चैप्टर आपका क्या है, एसे है, स्पीच है, स्टोरी है। तो ये भी जानना आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि जब आप प्रीवियस पेपर देखिएगा तो उसमें आपका ये क्वेश्चंस आया हुआ है कि इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर क्या है। आपको चार ऑप्शन दे देगा, एसे, स्पीच, स्टोरी। तो ये मैं आपको आज बिल्कुल क्लियर करा दूंगा, तो बस आप वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले देखिए, आपको ये मालूम होना चाहिए कि prose सेक्शन में आपको इलेवन चैप्टर पढ़ना है। कितना? ग्यारह चैप्टर। तो पहला चैप्टर का आपका नाम है इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर, भारतीय सभ्यता और संस्कृति एक ऐसे है। देखिए, एक एक पॉइंट को बढ़िया से समझिएगा, अच्छी तरह से समझने का प्रयास कीजिएगा। पहला चैप्टर का आपका नाम है Indian civilization and culture, Mahatma Gandhi ji के द्वारा लिखा गया एक ऐसे है, एक निबंध है। महात्मा गांधी निबंधकार, आपको याद हो गया बिल्कुल। जन्म मृत्यु की बात करें तो आपको पहले से ही मालूम है कि महात्मा गांधी का जन्म अठारह सौ उनहत्तर, eighteen hundred sixty nine और मृत्यु नाइनटीन फोर्टी एट, उन्नीस सौ अड़तालीस। आप नोट कर लीजिए, अठारह सौ उनहत्तर में जन्म, उन्नीस सौ अड़तालीस में मृत्यु। तो इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर क्या है? ऐसे है, जो कि महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखा गया, आपको बिल्कुल याद हो गया। दूसरा चैप्टर की बात करें तो भारत इज माई होम, भारत मेरा घर है, क्या है? एक स्पीच है, डॉक्टर जाकिर हुसैन जी के दिया, दिया गया। ये क्या है? एक स्पीच है, भारत इज माई होम. तो अब बात करें डॉक्टर जाकिर हुसैन जी के जन्म के बारे में, तो 1897, अठारह सौ संतानवे में जन्म और उन्नीस सौ उनहत्तर में इनका क्या हुआ था? मृत्यु। तो दूसरा चैप्टर आप समझ गए, भारत इज माई होम क्या है? एक स्पीच है, किसके द्वारा यह भाषण दिया गया था? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन जी के द्वारा। तीसरा चैप्टर की बात करें तो pinch of snuff, a pinch of snuff आपका क्या है? एक स्टोरी है, किसके द्वारा लिखा गया है? मनोहर मालगोनकर जी के द्वारा। इनकी जन्म मृत्यु की बात करें तो 1913 में जन्म और आपका 2010, 14 जून 2010 को इनका क्या हो गया? मृत्यु हो गया।
तो तीसरा चैप्टर आप समझ गए, पिंच ऑफ स्नफ क्या है, एक स्टोरी है मनोहर मालगोनकर जी के द्वारा लिखा गया। नेक्स्ट बात करें चार number, I have a dream, एक स्पीच है, किसके द्वारा दिया गया? मार्टिन लूथर किंग के द्वारा। तो मार्टिन लूथर किंग का जन्म उन्नीस सौ उनतीस, मरे कब थे? उन्नीस सौ अड़सठ में। तो I have a dream क्या है, एक स्पीच है। बात करें पांचवा चैप्टर की, तो ideas that have helped mankind, तो ये क्या है आपका? एसे है, किसके द्वारा लिखा गया है? बर्ट्रेंड रसेल के द्वारा। इनकी जन्म मृत्यु की बात करें तो अठारह सौ बहत्तर में जन्म, उन्नीस सौ सत्तर में मृत्यु। नेक्स्ट बात करें सिक्स नंबर चैप्टर की, तो दी आर्टिस्ट क्या है, एक स्टोरी है, सीगा नोया जी के द्वारा लिखा गया। इनकी जन्म मृत्यु की बात करें तो अठारह सौ तिरासी में जन्म, उन्नीस सौ इकहत्तर में मृत्यु। नेक्स्ट आपका है seven number, a child is born, क्या है, एक एसे है, जर्मन ग्रियर जी के द्वारा लिखा गया। जन्म इनका नाइनटीन थर्टी नाइन, मृत्यु अभी नहीं हुआ है। बात करें एट लेसन की, तो how free is the press एक एसे है, किसके द्वारा लिखा गया? डोरोथी ले सायर्स जी के द्वारा। जन्म की बात करें तो 1893 में जन्म, 1957 में मृत्यु। नेक्स्ट चैप्टर आपका है नौ नंबर, दी अर्थ, क्या है, एक स्टोरी है, किसके द्वारा लिखा गया? एच ई बेट्स जी के द्वारा। जन्म की बात करें 1905, मृत्यु उन्नीस सौ चौहत्तर। दसवां चैप्टर आपका है कि इंडिया थ्रू ट्रैवलर्स आई, क्या है, एक एसे है, पर्ल एस बक जी के द्वारा लिखा गया। जन्म की बात करें तो अठारह सौ बानवे में जन्म, उन्नीस सौ तिहत्तर में मृत्यु। ए मैरिज प्रपोजल क्या है, कॉमेडी है, एंटोन चेकोव जी के द्वारा लिखा गया। जन्म 1860, मृत्यु 1904। तो यदि गौर करने वाली बात है तो आप ऐसे देखिए कौन कौन सा चैप्टर आपका है। पहला आपका हो गया, पांचवा हो गया, सातवां हो गया, आठवां हो गया और दस नंबर। तो जितना भी ऐसे वाला चैप्टर है उसे आप अलग कर लीजिए, यानी कि वन, फाइव, सेवन, एट और टेन। ग्यारह में पांच चैप्टर तो आपका क्या हो गया, ऐसे ही हो गया। और देखिए दूसरा, चौथा, ये आपका क्या है, स्पीच है। ठीक, अब स्टोरी की बात करें तो तीसरा चैप्टर, सिक्स चैप्टर और नाइन चैप्टर ये आपका स्टोरी है। तो देखिए पांच चैप्टर आपका हो गया ए से। स्पीच आपका कितना चैप्टर हो गया, आपका दो चैप्टर हो गया स्पीच। स्टोरी आपका तीन चैप्टर, तो पाँच और दो सात तीन दस, बचता है एक, ग्यारह नंबर, तो वो आपका कॉमेडी है, आपको बिल्कुल याद हो गया।
तो आप अपनी सुविधा अनुसार नोट्स बना लीजिएगा कि पहला चैप्टर, पांचवा, उसके बाद सेवन, उसके बाद एट और टेन क्या है आपका, ऐसे है। बाकी अपने अकॉर्डिंग आप कर लीजिएगा। स्पीच है, स्टोरी है। देखिए ये इंपॉर्टेंट आपको मैचिंग में भी काम आएगा, जन्म मृत्यु में, ऑब्जेक्टिव में भी काम आएगा, स्टोरी ऐसे ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप इसकी तैयारी अच्छी तरह से कीजिएगा prose सेक्शन का। चलिए एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं, चूंकि आपको बिल्कुल याद हो जाएगा। तो पहला चैप्टर आपका क्या है, Indian civilisation and culture, essay है, महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखा गया। जन्म की बात करें अठारह सौ उनहत्तर और मृत्यु उन्नीस सौ अड़तालीस। दूसरा चैप्टर आपका क्या है, भारत is my home, जो कि एक स्पीच है, डॉक्टर जाकिर हुसैन जी के द्वारा लिखा गया। जन्म की बात करें अठारह सौ संतानवे और मृत्यु उन्नीस सौ उनहत्तर। तीसरा है आपका chapter a pinch of snuff, क्या है, एक स्टोरी है, किसके द्वारा लिखा गया, मनोहर मालगोनकर जी के द्वारा। जन्म की बात करें उन्नीस सौ तेरह और मृत्यु चौदह जून दो हज़ार दस। चौथा चैप्टर की बात करें तो I have a dream, मेरा एक सपना है, एक स्पीच है, मार्टिन लूथर किंग जी के द्वारा दिया गया, उन्नीस सौ उनतीस में जन्म, उन्नीस सौ अड़सठ में मृत्यु। पांचवा चैप्टर आपका है कि ideas that have helped mankind, एक ऐसे है, बर्ट्रेंड रसेल जी के द्वारा लिखा गया, अठारह सौ बहत्तर में जन्म, उन्नीस सौ सत्तर में मृत्यु। सिक्स चैप्टर की बात करें तो दी आर्टिस्ट एक स्टोरी है, सीगा नोया जी के द्वारा लिखा गया, अठारह सौ तिरासी में जन्म, उन्नीस सौ इकहत्तर में मृत्यु। सेवन चैप्टर की बात करें चाइल्ड is born, एक ऐसे है, जर्मन ग्रियर जी के द्वारा लिखा गया, नाइनटीन थर्टी नाइन, उन्नीस सौ उनचालीस में जन्म, मृत्यु अभी नहीं हुआ इनका। आठवां चैप्टर की बात करें तो how free is the press क्या है, एक ऐसे है, डोरोथी लेसायर्स जी के द्वारा लिखा गया, जन्म आपका अठारह सौ तिरानवे, उन्नीस सौ संतावन में मृत्यु इनका हुआ था। नाइन चैप्टर की बात करें दी अर्थ, एक स्टोरी है, एच ई बेट्स जी के द्वारा लिखा गया, जन्म उन्नीस सौ पाँच, मृत्यु उन्नीस सौ चौहत्तर। दसवां चैप्टर आपका है कि इंडिया थ्रू ट्रैवलर्स आई, एक ऐसे है, पल्स बक जी के द्वारा लिखा गया, अठारह सौ बानवे में जन्म, उन्नीस सौ तिहत्तर में मृत्यु। दसवां चैप्टर आपका हो गया है मैरिज प्रपोजल, जो कि एक कॉमेडी है, एंटोन चेको जी के द्वारा लिखा गया, जन्म की बात करें तो अठारह सौ साठ, मृत्यु उन्नीस सौ चार। ग्यारहवां चैप्टर मैरिज प्रपोजल कॉमेडी है, एंटोन चेको जी के द्वारा लिखा गया, अठारह सौ साठ में जन्म, उन्नीस सौ चार में मृत्यु। तो आप prose सेक्शन की तैयारी अच्छी तरह से कीजिएगा। बात सर टेन मार्क्स की है, और जैसा कि मैंने आपको बताया एसे, स्पीच और स्टोरी को आप अलग-अलग कर लीजिएगा, चूँकि आपको एग्जामिनेशन हॉल में किसी तरह का कोई कन्फ्यूजन ना रहे, और अच्छी तरह से नोट कर लीजिएगा। इसके बाद का वीडियो आपका पोएम का मिलेगा, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जब भी समय मिले तो अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। ओके, धन्यवाद।